Hello guys, welcome to SONY ONLINE CLASSES। आज इस वीडियो में मैं आपको एक Hindi story सुनाने वाली हूँ। स्टोरी का टाइटल है थीम है Balwan Bhim, यानी स्टोरी में देखेंगे कि भीम बलवान कैसे हैं। बहुत पुरानी बात है, उन दिनों पांडव वन में अज्ञातवास की शर्त पूरी कर रहे थे। उन्हें चौदह साल का अज्ञातवास मिला था, तो वो जंगल में रह रहे थे और अपनी माता कुंती के साथ किसी ब्राह्मण के घर में रहते थे। पांडव ने अपने वेश बदल लिए थे ताकि उन्हें कोई वहाँ पे पहचान ना सके कि वो कौन है और किस रीज़न से जंगल में रह रहे हैं। एक दिन भीम को छोड़कर बाकी भाई बाहर गए हुए थे। भीम कुंती से बातें कर रहा था कि घर के स्वामी ब्राह्मण के रोने की आवाज़ सुनाई दी, यानी जिस घर में रहते थे उस घर के जो स्वामी ब्राह्मण थे वो रो रहे थे। उसके रोने की आवाज़ सुनकर दोनों को बहुत आश्चर्य हुआ, लेकिन उन्हें उसका रीज़न नहीं पता था, उसका कारण समझ में नहीं आया। तब दोनों क्या किए कि उनके पास जाना है ये सोच कर उसके पास चले गए और रोने का कारण पूछा। पहले तो उसने उन दोनों को टालने की भरसक कोशिश की, लेकिन जब वह इसमें सफल ना हो सका तो बोला, गांव के एक बाहर क्या है, एक गुफा है। गांव के बाहर एक गुफा में बकासुर नाम का एक राक्षस रहता है। इस गांव से रोज एक आदमी उसका खाना बन जाता है, मीन्स उसके लिए खाना लेकर जाता है। बकासुर खाना और आदमी दोनों को क्या करता है, खा जाता है। और आज मेरी बारी है और मुझे भी खा जाएगा, खाना भी खाएगा और मुझे भी खा जाएगा। अब पता नहीं मेरे परिवार का क्या होगा। वो ब्राह्मण इसलिए परेशान थे कि वो जो बकासुर जो राक्षस है वो उस ब्राह्मण को खा लेगा तो फिर उसकी फैमिली है, परिवार है, उसकी देखरेख कौन करेगा, उसका खर्चा कौन उठाएगा, इसलिए वो काफ़ी चिंतित था। कुंती ब्राह्मण की परेशानी समझ गई कि किस रीजन से वो परेशान है, रो रहा है। और उसे बोली, आप यहीं रहें, आज आपका जो खाना है वो कौन लेकर जाएगा, मेरा बेटा, यानी बकासुर का भोजन मेरा बेटा भीम लेकर जाएगा, आप परेशान ना हो। यह बात सुनकर ब्राह्मण पहले तो रेडी नहीं हुआ, पर कुंती के बहुत कहने पे, समझाने पे वो क्या हो गए, वो मान गए, रेडी हो गए। भीम ने गांव वालों से बैलगाड़ी में क्या क्या बकासुर का खाना लादने को कहा और इस काम में लोगों ने इसकी काफ़ी हेल्प की। जब गाड़ी में सारा खाना लाद दिया गया तो भीम गाड़ी पर बैठ गया, गाड़ीवान की जगह बैठ गया और धीरे धीरे वो चलाने लगा। साथ ही वो बकासुर का खाना भी खाने लगा। इससे उसका रास्ता आराम से कटने लगा। उधर गुफा में बैठा बकासुर भूख के मारे उसका बुरा हाल हो गया था। गुफा के बाहर पहुंचने पर भीम ने राक्षस को आवाज़ लगाई। राक्षस बाहर आया तो उसने देखा कि एक लंबा चौड़ा आदमी उसका खाना खा रहा है। देखकर उसे बहुत गुस्सा आया। गुस्से से आग बबूला होकर वह भीम के पास गया और बिना कुछ बोले उसे लातों और घूंसों से क्या करने लगा, मारने लगा। भीम कुछ देर चुपचाप रहा, फिर उसने बकासुर को पटक दिया और उसे तब तक मारता जब तक कि वह मर नहीं गया। भीम राक्षस के मर जाने के बाद उसकी लाश को घसीटते हुए गांव ले गया। गांव वालों ने जब बकासुर को मरा हुआ देखा तब उन्हें बहुत खुशी हुई तथा इसी खुशी को उन्होंने नाच गाकर व्यक्त किया। साथ ही उन्होंने भीम की वीरता की काफ़ी प्रशंसा की। माता कुंती ने भी भीम को आशीर्वाद देकर गले लगा लिया। तो गाइस, ये बहुत प्यारी सी स्टोरी थी Balwan Bhim के बारे में कि कैसे वो निडर थे, पहलवान थे, बलवान थे और उन्होंने बकासुर जैसे राक्षस को पीट पीट के मार डाला और गांव वालों को इस डर से उन्हें मुक्त किया। मर जाने का डर से खुश नहीं रह पाते थे गांव में। तो बहुत प्यारा सा स्टोरी। फिर मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।